Hey guys, good morning, welcome back to my channel. आज का वीडियो में मैं आप लोगों के साथ बहुत सारी बातें SHARE करने वाली हूँ, कुछ दिल की बातें और कुछ मेरे तबीयत के बारे में भी। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। आज सुबह का शुरुआत मेरा योगा क्लास से हो रही है और जब मेरा योगा क्लास रहता है ना, उस दिन मैं कोशिश करती हूँ थर्टी मिनट्स पहले जिम आऊँ, ताकि मैं थोड़ा सा वॉक कर लूँ, थोड़ा सा वार्म अप हो जाता है बॉडी में। उसके बाद क्लास का टाइम हो जाता है, फिर मैं क्लास में आ जाती हूँ। योगा करना तो मुझे बहुत पसंद है। मेरा जो योगा क्लास की जो टीचर है बहुत ही स्वीट है, बहुत ही हेल्प करती है। जिस दिन जिसके बॉडी में जो प्रॉब्लम रहता है, अगर वो मैम के साथ SHARE करते हैं ना, तो उस दिन वो प्रॉब्लम को देखते हुए मैम योगा करवाती है एंड सबको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलता है, बहुत कुछ सीखने को मिलता है। किसी किसी को जैसे बैक में पेन हो या फिर हैंड में पीरियड का पेन हो, किसी को बहुत ज़्यादा जो लोअर बेली है वहाँ पे भी पेन होता है, तो वो सारी चीज़ बहुत कुछ सीखने मिलता है। एंड योगा करने से बैक पेन मेरा बहुत हद तक ठीक हुआ है। तो मैम से तो मैंने बहुत कुछ सीखा है और वो सारी चीज़ मैं आप लोगों के साथ भी SHARE करती हूँ कॉन्फिडेंटली कि मुझे जो पता है वो मैं राइट चीज़ आप लोगों के भी मैं प्रोवाइड कर पा रही हूँ। और योगा क्लास का जब लास्ट टाइमिंग आता है, जब ख़त्म होने वाला होता है, लाइट ऑफ करके बहुत ही सुकून से हम लोग एकदम रिलैक्स करते हैं। उसके बाद योगा क्लास ख़त्म हो जाता है। पहले ना मैं ब्लिंकिट से ये एवोकाडो लेती थी जो वन फिफ्टी रुपीज़ का मिलता था ऑन पीस, और वो ना सड़ा हुआ निकलता था। इतना ज़्यादा दुख होता था कि मेरा पूरा पैसा बर्बाद हुआ, सही से खा नहीं पाते थे, ऊपर से फ्रेश भी नहीं था। और ये जो साइड से मैं एवोकाडो लेती हूँ, इतना अच्छा फ्रेश मिलता है और खाने में तो पूरा मक्खन, इतना टेस्टी और यम्मी है। एक्चुअली पहले मैं हफ्ते में दो दिन एवोकाडो लेती थी, अभी मैं चार दिन ले रही हूँ क्योंकि मेरा बॉडी को अभी ज़रूरत भी है, प्रोटीन भी है, कैल्शियम भी है, फाइबर भी है। एवोकाडो में क्या नहीं है, कितना बोलूँ, जितना बोलूँगी कम है, वीडियो ख़त्म हो जाएगा। That's why अभी मैंने अच्छे से मैं एवोकाडो को अपने डाइट पे ऐड करके फॉलो कर रही हूँ। और मैंने कुछ ऑर्डर दिया था गुप्ता ब्रदर से, थोड़ा सा नमकीन चट्टा पट्टा खाने के लिए, क्योंकि मैं तो बहुत ज़्यादा चटोरी हूँ और अभी थोड़ा सा विंटर का मौसम है, तो कैसे मैं ये सारी चीज़ को मिस कर दूँ। तो थोड़ा सा हेल्दी वे में भी है क्योंकि मखाना है, रोस्टेड भी है, पेरी पेरी भी है। और ये जो पापड़ी है ना, बड़ा साइज का भी मिलता है और ये आटा का है, ये ना रोस्टेड है। तो जो पापड़ी मैदा वाला है वैसा टेस्ट तो नहीं करता है, पर ये टेस्टी तो है नो डाउट। और ये जो चनाचूर है, खट्टी मीठी रहती है ना, तो थोड़ा सा मैं चाय के साथ कभी-कभी शाम को मैं ले लेती हूँ। ड्राई फ्रूट्स जो सॉल्टेड मिलता है वो भी बहुत ही अच्छा लगता है, तो मैंने वो भी मंगवा लिया था। और ये जो चूड़ा है ना, ये बहुत ही हेल्दी तो है ही, पूरा रोस्टेड है, तो खाने में भी तो कोई गिल्टी है ही नहीं, दबा के खा सकते हैं। और कुछ मैंने विंटर के लिए फेस मास्क मैंने ऑर्डर दिया था, और डाब का ये जो मास्क है हेयर वाओ है, इसको मैंने सेकेंड टाइम फिर परचेस कर लिया क्योंकि ये बहुत ज़्यादा अच्छा है। और एक रोज़ खुद के लिए, क्योंकि मैं भी तो गुलाब से कम नहीं हूँ ना, गुलाब के लिए गुलाब। देख रहे हो मेरा सेल्फ लव, खुद का ही तारीफ़ करो, कोई करे या ना करे, कोई गुलाब दे या ना दे। शाम के चार बज गए हैं, अब मैं जा रही हूँ घूमी घूमी करने के लिए। तो मैं रेडी हो रही हूँ और मैं जो ड्रेस पहनी हूँ वो मैंने लिया था सवाना से। अच्छा आप लोग एक बात बताओ, जब भी आप लोग मस्करा लगाते हो आपका फेस का एक्सप्रेशन कैसा रहता है? सच बोलूँ तो मेरा फेस का जो एक्सप्रेशन रहता है ना, बहुत कार्टून वाला रहता है। कभी-कभी जब वीडियो में एडिट करती हूँ ना, वो सारे पार्ट को मैं एडिट करके निकाल देती हूँ क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा हंसी लगती है कि मैं कैसी दिख रही हूँ। सो गाइस, रेडी होते होते पूरा अंधेरा बाहर हो चुका है, लाइट का थोड़ा सा मसला है। और मैं कैसी लग रही हूँ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, आप लोगों का कमेंट बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है मेरे लिए। पता है यूनिवर्स हमारी लाइफ कब चेंज करती है? जब आप खुद को बोलते हो yes I am extraordinary. खुद के रंग जैसे भी हो, खुद को हमेशा बोलो यू आर ब्यूटीफुल. खुद का बॉडी का टाइप जैसे भी हो, अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखो। कभी भी अपने आप को डाउन मत करना, कभी भी ये मत सोचना कि आप किसी से कम हो, क्योंकि आप जो हो वो आप हो, कोई और नहीं है। तो ऑलवेज बी कॉन्फिडेंट। आज का जो कैफ़े है ना बहुत ही क्यूट है, क्योंकि ये पूरा गर्लिश वाइब दे रहा है, पूरा पिंटरेस्ट, पूरा पिंक पिंक। और ये कैफ़े गर्ल के लिए है बिकॉज गर्ल पावर। यहाँ पे सारे लड़कियाँ ही ज़्यादातर है, क्योंकि बॉयज़ के लिए वैसा कुछ है ही नहीं, पूरा डिज़ाइन किया गया है गर्ल के लिए। जस्ट न्यू कैफ़े ओपन ही हुआ है, काफ़ी अच्छा म्यूज़िक भी है, यहाँ का वाइब भी बहुत अच्छा है। बट सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जिसमें इन लोगों को फोकस देना चाहिए था वो है यहाँ का फूड, जो कि बकवास था, एकदम अच्छा नहीं था। बट सैलेड अच्छा था तो उसको मैंने इंजॉय किया, और सैलेड काफ़ी प्रेजेंटेबल भी लग रहा था।
बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं है कि घूमने फिरने से मेंटल हेल्थ कितना ज़्यादा इम्प्रूव होता है। इंटरनली आप खुश रहते हो, क्योंकि बहुत सारा ऐसे टेंशन डिप्रेशन होता है जो हमें पता ही नहीं चलता है, अंदर ही अंदर खाए जाते हैं। तो वक्त है, जो वक्त में आप हो उस टाइम जी लो कि चालीस के उम्र में तो मैं घर से निकलने से पहले दस बार सोचना पड़ेगा, बच्चों के लिए तो कभी किसी और के लिए। तो जो वक्त है खुद के लिए जी लो, क्योंकि कल हो ना हो। और मैं आ गई हूँ shopping करने पाकिस्तानी सूट। आजकल तो मैं बहुत shopping कर रही हूँ पाकिस्तानी सूट का, पता नहीं मैं कब पहनूंगी। और आज मैंने बहुत ही चिट्टा सा ब्लैक कलर का सूट लिया है। वैसे कोलकाता में बहुत अच्छा अच्छा कलेक्शन मिलता है पाकिस्तानी सूट का, क्योंकि बहुत सारा शोरूम है।
One week later.
Hey guys, आज मैं आप लोगों से पूरा सात दिन बाद मिल रही हूँ और ये ब्लॉग भी सात दिन बाद मैं शूट कर रही हूँ, क्योंकि बीच में मेरा तबीयत इतना ज़्यादा ख़राब हो गया था, क्योंकि एसी चल रहा था और अचानक से कोलकाता में कहाँ से इतना ठंडा आ गया कि एसी बंद हो गया, पूरा ठंडा हो गया और मुझे बहुत ज़्यादा सर्दी खांसी बुखार सब कुछ एक साथ आ गया। और आप लोगों को तो पता ही है मैं अकेले रहती हूँ, तो दिखने वाला तो कोई है नहीं, तो बहुत ज़्यादा बीमार भी हो गई थी, बॉडी बहुत ज़्यादा पेन हो रहा था, बहुत ज़्यादा वीक भी फील हो रहा था। तो ब्लड टेस्ट हुआ, बहुत सारा चीज़ हुआ, तो इसलिए मैं कुछ दिन रेस्ट कर रही थी। और आज मैं सुबह उठ के मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा भी लग रहा है, धूप भी निकला है, तो मैंने सोचा टॉम बाबू का गद्दा थोड़ा धूप में दिखा देती हूँ। और मैंने सुबह सुबह आज नहा भी लिया, तो थोड़ा सा धूप भी सेक लेती हूँ। विंटर में वैसे मुझे धूप सेकना बहुत अच्छा लगता है और मैं सनस्क्रीन बहुत ही थोप लेती हूँ, मतलब मैंने एक टाइम लगाती हूँ, फिर दस से पंद्रह मिनट बाद फिर मैं एक बार री एप्लीकेशन कर लेती हूँ ऊपर आने से पहले, ताकि स्किन थोड़ा सा प्रोटेक्ट रहे, सन डैमेज ना हो। आज मैं आप लोगों के साथ एक चीज़ SHARE कर रही हूँ, मेरा हेल्थ अपडेट। तो पास्ट एक साल से मैं यूट्यूब कर रही हूँ और फोर मंथ से या फिर फाइव मंथ से मैं यूट्यूब को सीरियस ले रही हूँ। उससे पहले मैं नहीं लेती थी, क्योंकि उससे पहले मुझे उतना कुछ खास समझ में नहीं आ रहा था। फोर फाइव मंथ से आप लोगों का जब से प्यार मिला है तो मैं यूट्यूब को सीरियस लेती हूँ। और इस सीरियस लेने के चक्कर में ऐसा हो गया है कि मैं हफ्ते में दो वीडियो अपलोड करती हूँ, थर्सडे एंड संडे। तो थर्सडे जो वीडियो अपलोड होता है ना, मैं ऑफिस से आती हूँ, आने के बाद घर का काम, डिनर वगैरह हर एक चीज़ काम करके पूरा रात में एडिटिंग करती हूँ, सारी चीज़ करते करते सात आठ बज जाता है। फिर मैं फ्रेश होती हूँ, फिर एक बार ब्लैक कॉफ़ी लेती हूँ, फिर मैं ऑफिस निकल जाती हूँ। फिर ऑफिस का काम, हेक्टिक टेंशन, फिर घर में आओ, फिर घर का काम, तो ना सोने का टाइम ना रेस्ट करने का टाइम। तो ये बॉडी है, कोई रोबोट तो नहीं हो ना मैं कोई मशीन हूँ। ये मैं एक साल से ऐसा करती आ रही हूँ। अभी ऐसा हो गया है कि मेरा बॉडी बहुत ज़्यादा वीक हो गया है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस भी आ गया है, क्योंकि मुझे सुकून नहीं मिलता है।
मैं हमेशा स्ट्रेस में रहती हूँ कि मुझे वीडियो अपलोड करना है, शूट करना है, शूट का बहुत स्ट्रेस रहता है और एडिटिंग का, उसके साथ ऑफिस का काम, उसका स्ट्रेस, घर का पर्सनल लाइफ। मैं अपने घर पे अपने माँ बाप को भी कभी टाइम ही नहीं दे पाती हूँ, उन लोगों से बात ही करना ऑलमोस्ट मैंने छोड़ दिया है क्योंकि टाइम नहीं होता है। जो भी टाइम होता है फिर भी मैं मैनेज करके मैं शूट करने लगती हूँ। फिर मैंने बीच में जब मेरा तबीयत ख़राब हुआ तो मैंने सोचा कि मैं यूट्यूब छोड़ दूँ, यूट्यूब के चक्कर में मेरा तबीयत एकदम से ऐसा ना हो जाए कि मुझे अगर कुछ हो जाएगा तो फिर मुझे देखने वाला भी यहाँ पे कोई नहीं होगा। बट पता नहीं क्यों आप में से मेरी जो सिस्टर है जो मुझे बहुत सारा प्यार करते हो, कभी-कभी जब जब मैं लो फील करती हूँ, जिस दिन मैं वीडियो अपलोड करती हूँ उनके मैसेज उस दिन नहीं आएगा, पर जब जब मैं लो फील करती हूँ पता नहीं कैसे मैसेज ऐसा कुछ आ जाता है कि मुझे डीमोटिवेट से मोटिवेट कर देते हो और वीडियो बनाने के लिए फिर से मुझे इनकरेज कर लेते हो। और ऐसा हुआ है, मेरी एक सिस्टर ने मुझे कमेंट किया था, वो कमेंट प्लीज़ आप लोग देखो क्योंकि ये कमेंट ने ही मुझे फिर से यूट्यूब में वापसी करवाया, नहीं तो मैं यूट्यूब छोड़ देती। मेरी इस सिस्टर ने मुझे इतना प्यारा सा कमेंट किया कि मेरी वीडियो देख के उनको तो मोटिवेशन मिलता है, पर वो अपनी बेटी को मेरे बारे में बताती है और मोटिवेट करती है। मतलब कितनी बड़ी बात है, उस छोटा सा बाबू को मेरे बारे में उसकी अम्मी बोलती है, मतलब बहुत बड़ी बात है ये मेरे लिए। अगर आप ये वीडियो देख रही हो तो आपको बहुत सारा प्यार, बहुत बहुत सारा दुआ मेरे तरफ से, और बाबू को बहुत सारा प्यार। मैं तो उसकी मासी हुई ना, अल्लाह उसकी नसीब अच्छा करे, लंबी हयात दे, तरक्की दे और सारी बुरी नज़र से बाबू को बचा के रखे। अल्लाह आप दोनों को खुश रखे, आपकी पूरी फैमिली को खुश रखे। Thank you so much. ये मैसेज मेरी उन सारी सिस्टर के लिए जो मुझे देखना चाहती हो, जो मेरे सक्सेस के लिए दुआ करती हो, जो मुझसे प्यार करती हो। मैंने तो गिव अप कर दिया था कि मैं वीडियो नहीं बनाऊंगी, पर मेरे को इतना ज़्यादा आप लोग प्यार करते हो, मैसेज करके पूछना कि समरीन वीडियो कब तक आएगा, दी वीडियो क्यों नहीं आ रहा है। Thank you so much मुझे ये याद दिलाने के लिए कि आप लोग मेरे पास हो, आप लोग मेरे साथ हो। तबीयत ख़राब की वजह से मूड स्विंग्स भी बहुत ज़्यादा हो रहा था, फिर थोड़ा सा अच्छा भी नहीं लग रहा था, मैं बहुत चिड़चिड़ी भी हो गई थी। तो मुझे ऐसा फील हो रहा था अगर वीडियो नहीं बनाऊंगी तो क्या फ़र्क पड़ता है, किसी को क्या मेरे से मतलब है। बट आप लोगों ने तो ये एहसास दिला दिया, फ़र्क पड़ता है, आप लोग इंतज़ार करते हो, आप लोग मुझे देखना चाहते हो, सुनना चाहते हो। So thank you so much मुझे अपने लाइफ में जगह देने के लिए और प्यार देने के लिए।
मिंत्रा से मैंने कुछ नाइट सूट और ड्रेस ऑर्डर दिया था जो कि पंद्रह दिन से ज़्यादा हो चुका है, मैंने अभी भी इसको ओपन करके नहीं देखा। तो चलो साथ में देखते हैं। पर जो फर्स्ट आर्टिकल है ना, इसको देख के मैं बहुत खुश हो गई क्योंकि ये मेरा ना रीपर्चेस है, सेकेंड टाइम मैंने लिया है। फर्स्ट टाइम जब नाइट सूट मैंने लिया था तो जब मैं घर शिफ्टिंग कर रही थी ना, तो जो बैग मेरा खो गया था उसमें ये वाला नाइट सूट था और भी दो तीन था, तो वो भी आउट ऑफ स्टॉक दिखा रहा है, तो वो तो मैं ले नहीं पाई। पर मेरा ये बहुत ज़्यादा फेवरेट था क्योंकि ये ना पूरा पिंटरेस्ट में दिखा रहा था, पूरा वाइट में पूरा हार्ट हार्ट पूरा एकदम डिज़ाइन किया हुआ था और इसका मटेरियल भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। मिंत्रा में नाइट सूट बहुत ही अच्छा मिलता है। जो मटेरियल होता है ना टेन ऑन टेन रहता है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है, स्किन को इरिटेट बिल्कुल नहीं करता है, बहुत ही क्लासी लुक लगता है। नाइट सूट हमेशा मैं ओवर साइज लेती हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, बहुत ज़्यादा कोजी फील होता है। आज को जो मेरा ड्रेस है, जो भी आउटफिट है, उसमें से कुछ भी अगर साइज ऊपर नीचे हुआ ना तो मैं रिटर्न ना कर सकती हूँ ना एक्सचेंज कर सकती हूँ, क्योंकि टाइम तो ओवर हो चुका है। और मेरा नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो है टाइगर प्रिंट नाइट सूट। हाँ, मटेरियल अच्छा है, पर पहले वाला जो वाइट था उसका मटेरियल ज़्यादा अच्छा था और इसका मटेरियल थोड़ा सा ठीक है, मतलब उन्नीस बीस है, बट अच्छा है। और मुझे इसका प्रिंट भी बहुत अच्छा लगा, सबसे अच्छा लगा ये लेस। इसको फ़ोटो में तो मैंने देखा था, पर ये जैसा आया है सामने से और ज़्यादा अच्छा लग रहा था। और सच बोलूँ तो लेस के साथ ही मॉडल के ऊपर अच्छा लग रहा था, इसीलिए ही मैंने ऑर्डर दिया था। ये भी ओवर साइज़ का है, बहुत ही कंफर्टेबल है, आराम से बैठ सकते हैं। मैं हमेशा ओवर साइज़ का लेती हूँ ताकि बैठने में कोई प्रॉब्लम ना हो। बचपन में ना ईद के टाइम पे दो जोड़ी कपड़े मिलती थी और समर के टाइम पे दो जोड़ी, और कितना ज़्यादा एक्साइटेड रहती थी, कितना ज़्यादा खुश होती कि नई कपड़े मिला है। अब तो जब तब कपड़े ले लेते हैं तो बचपन वाली खुशी मिसिंग है यार। उतना खुश तो अभी उतना एक्साइटमेंट नहीं रहता है कि हाँ लिया तो लिया है, ऐसा टाइप का। क्योंकि हर रोज़ कुछ ना कुछ नया कपड़े ऑर्डर देना, रिसीव करना, फिर कहीं पे भी जाओ न्यू न्यू कपड़े वेयर करना, उसको रिपीट करने का वक्त नहीं मिलता है क्योंकि फिर न्यू कपड़े ऑर्डर दे देना, तो वो खुशी वो एक्साइटमेंट नहीं रहा है अब। तो ये सारी चीज़ तो मैं फील करती हूँ कि आप लोग भी ऐसा कुछ फील करते हो। और पहले बचपन वाली जो चीज़ें थी ना, अब वैसा कुछ नहीं रहा है, क्योंकि पूरा साल भर वेट करती थी कब ईद आएगा, कब न्यू कपड़ा मिलेगा। अब तो जब तक हो जाता है, तो इसीलिए वैल्यू नहीं रहा।
ये ड्रेस का फिटिंग अच्छा है बट इसका ना डीप नेक बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल लग रहा है, जो कि बाहर पहन के नहीं निकल सकते हैं। और इसका जो बैक का डिज़ाइन है वो अच्छा है, वो कंफर्टेबल है, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। इतना डीप नेक नहीं पहन सकती, ना इसको एक्सचेंज कर सकती हूँ, ना इसको रिटर्न कर सकती हूँ, तो वेस्ट ऑफ मनी, ये कोई काम का नहीं है, तो इसको तो मैं बिल्कुल भी नहीं पहनने वाली हूँ। सिस्टर ने पूछा था कि ड्रेसिंग सेंस को कैसे इम्प्रूव किया जाए। सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपका लाइफस्टाइल, और दो नंबर में होता है वो है आपका बॉडी। बॉडी को अच्छे से टोन करो, उसके लिए फ्री हैंड एक्सरसाइज से बॉडी कभी टोन नहीं होता है, उसको मेंटेन होता है। बॉडी को टोन करने के लिए जिम जाना पड़ेगा, डंबल उठाना पड़ेगा, हेवी लिफ्टिंग करना पड़ेगा, जैसे आपका बॉडी टोन हो। बॉडी अगर खूबसूरत रहेगा, टोन रहेगा, तो कोई भी ड्रेस पहनो आप हमेशा खूबसूरत, स्मार्ट एंड अट्रैक्टिव दिखोगे एंड आप कॉन्फिडेंट भी लगोगे। बस यही। और लास्ट में ये टॉप था, ये टॉप भी काफ़ी अच्छा है, काफ़ी कंफर्टेबल है, फुल स्लीव था तो मुझे पसंद आया। लाइफ में अगर ग्रो करना है, आगे बढ़ना है, तो हर रोज़ खुद के लिए काम करना पड़ेगा, हर रोज़ सुबह उठना पड़ेगा, जिम जाओ, स्किन केयर करो, डाइट करो, कॉलेज में जाते हो, स्कूल में जाते हो तो जाके अच्छे से स्टडी करो। जो वक्त आपके पास है वो वक्त अगर निकल जाएगा तो लाइफ में बहुत कुछ छूट जाएगा। अगर जॉब करते हो तो जॉब पे जाओ और अच्छे से काम करो ताकि प्रमोशन मिल सके। अगर जॉब नहीं है तो इंटरव्यू के लिए खुद को रेडी करो, पर वक्त को ऐसे ही हाथ से जाने मत दो।
आज का रेसिपी है सुपर हेल्दी झाल मुड़ी या फिर भेल भी बोल सकते हो, जिसके लिए जो भी इंग्रेडिएंट्स चाहिए।
मैं यूज़ कर रही हूँ प्याज, बॉयल मटर, थोड़ा सा गाजर, थोड़ा सा ब्लैक चना, थोड़ा सा यहाँ पे मैंने बीट को भी कट कर लिया है, खीरा भी लिया है, पपड़ी लिया है, चनाचूर लिया है, बॉयल आलू लिया है और धनिया पत्ता लिया है। आपके पास जो भी इंग्रेडिएंट्स होगा वो लेना। और यहाँ पे मैंने रोस्ट थोड़ा सा जीरा लिया है, गोटा जीरा और थोड़ा सा धनिया, इसको हम लोग पाउडर कर लेंगे। और यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ मूढ़ी, जिस बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है क्योंकि सारे जो इंग्रेडिएंट्स है, फाइबर यहाँ पे बहुत ज़्यादा है और बनाना भी बहुत ज़्यादा इजी है, बहुत ही झटपट ये बन जाता है। विंटर में तो बहुत मज़े आता है। ये बना लो, गरम-गरम चाय ले लो, उसके बाद ब्लैंकेट के अंदर में घुस जाओ, नेटफ्लिक्स देखो, कार्टून देखो, यूट्यूब देखो या फिर मेरा वीडियो देखते देखते भी इंजॉय कर सकते हो। सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स करना है, थोड़ा-थोड़ा क्वांटिटी में देना है, जैसे आपका पूरा मूढ़ी का क्वांटिटी होगा उसके हिसाब से सारे चीज़ को ऐड करना है। उसके बाद थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट यहाँ पे देंगे, जो हम लोग ने जीरा और जो धनिया था थोड़ा सा रोस्ट करके रखा था उसका थोड़ा सा मैंने यहाँ पे पाउडर बना के थोड़ा सा मैंने ऐड कर दिया है। उसके बाद थोड़ा सा यहाँ पे मैंने मस्टर्ड ऑयल ऐड किया है, बहुत ही टेस्टी लगता है। उसके बाद पापड़ी यहाँ पे मैं दे रही हूँ, ऑप्शनल है, अगर चाहो तो दे सकते हो। उसके बाद सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पे आप छोटा छोटा कोकोनट को भी कट करके दे सकते हो, मेरे पास नहीं था तो मैंने नहीं दिया था। और भी बहुत सारा चीज़ें ऐड कर सकते हैं, मेरे पास जो भी अवेलेबल था वही मैंने ऐड किया है। बहुत ही टेस्टी लगता है, ये एक बार खाओ उसके बाद मुझे बता देना। और ये बनाना इतना ज़्यादा इजी है, शाम के टाइम पे भी आप अपने चाय के साथ इंजॉय कर सकते हो, ब्रेकफास्ट में भी कर सकते हो, आपका दिल जब मन करे तब खाओ। मैं तो ब्रेकफास्ट में कभी-कभी बना के ले लेती हूँ या फिर शाम के टाइम पे चाय के साथ भी मैं ले लेती हूँ। मेरा जब मन करे मैं बना के खा लेती हूँ। और मैं चाय के साथ ही खाती हूँ, दूध वाला चाय, और उसमें ना मैं गुड़ ऐड करती हूँ। आने वाले टाइम पे आप लोगों के साथ मैं हेल्दी केक का रेसिपी शेयर करूँगी। और एक लड्डू है जो मैं ले रही हूँ कुछ टाइम से, बहुत ज़्यादा हेल्दी है और हेयर और स्किन के लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी है, जो घर पे आप बना के स्टोर करके रख सकते हो, वो भी मैं बहुत जल्दी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। कुछ पीस अभी लड्डू का है वो पूरी तरीके से मैं खा के पहले ख़त्म कर लूँ, उसके बाद जब न्यू बनाऊँगी तब मैं रेसिपी शेयर करूँगी। एक सिस्टर ने मुझे पूछा था कि दी आप मेंटली कैसे स्ट्रांग रहती हो, तो मैं बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क करती हूँ अपने सपनों को पूरा करने के लिए, और इसीलिए मैं मेंटली स्ट्रांग हूँ क्योंकि मैं किसी के ऊपर भी मैं डिपेंड नहीं हूँ। और डिपेंड मैं इसलिए नहीं हूँ क्योंकि मेरे पास अर्निंग है। सिंपल सी बात है, आप जब कमाने लगते हो, आपके पास जब पैसा आता है, आपके पास कॉन्फिडेंस आता है और अपने आप आ जाएगा। उसके बाद आपको किसी के ऊपर डिपेंड होने की ज़रूरत नहीं है। मैं माँ बाप के ऊपर भी डिपेंड नहीं हूँ, मैं अपने लिए काफ़ी हूँ, अपने लिए मैं सारी चीज़ें कर सकती हूँ। किसी के ऊपर ज़्यादा डिपेंड होना ही एक लड़की के लिए कमज़ोरी ज़्यादा है, क्योंकि ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट होती है, ज़्यादा सेंसिटिव होती है, रोना, फिर रिश्ते भी बिगड़ना शुरू हो जाता है। मुझे तो लगता है खुद के ऊपर ही डिपेंड हो और इतना ज़्यादा कॉन्फिडेंस डिपेंड इंडिपेंडेंट बन जाओ कि ज़रूरत नहीं है, पर जो एक्स्ट्रा जो आ रहा है, जो प्यार मोहब्बत चाहे माँ बाप से हो, अपने लव वन से हो, उसको हमेशा गॉड गिफ्ट मानो, बोनस मानो और अपने पास संभाल के रखो। हर एक रिश्ता बहुत खूबसूरत रहता है, बहुत हेल्दी रहता है। एंड मैं तो यही बोलूँगी कि चीज़ों को ना थोड़ा सा सिर्फ समझने की ज़रूरत होती है और सारी चीज़ें ना बहुत ही स्मूथली होता है, बस वो हैंडल करने का तरीका वो आपके हाथ में होता है और आपके समझ में।
आज मैं मूवी देखने आई हूँ सिंघम। रोहित शेट्टी का मूवी देखना मुझे बहुत पसंद है। वैसे तो ये मूवी का प्लान बना था एक हफ्ता पहले, बट मैं बीमार पड़ गई तो आ ही नहीं पाई। सिंघम मूवी देखने इसलिए मैं आई हूँ क्योंकि रोहित शेट्टी का जो एक्शन रहता है ना वो मुझे बहुत अच्छा लगता है और कॉमेडी भी बहुत अच्छा लगता है। पूरा थिएटर खाली है, सिर्फ दस लोग गिन के बैठे हैं और मुझे बहुत ज़्यादा नींद आ रही थी, इसलिए मैंने ब्लैक कॉफ़ी ले लिया क्योंकि मुझे रात भर जागना है, ये वीडियो को एडिट करना है, फिर सुबह अपलोड करना है। बट लास्ट में मूवी का चुलबुल पांडे को देख के मैं खुश हो गई, पर मूवी ज़्यादा अच्छा नहीं था, पर चुलबुल पांडे मुझे अच्छा लगा। मूवी का स्टोरी अच्छा नहीं था इसीलिए मूवी फ्लॉप हुआ, अब पता चल रहा है। एनीवेज, मैंने तो अपना शाम बहुत अच्छे से इंजॉय किया है और मैंने इन दिनों क्या-क्या किया है आप लोगों को सारी चीज़ ब्लॉग में शेयर भी किया है। आई होप आप लोगों ने ब्लॉग एंजॉय किया होगा, अच्छा लगा होगा। एंड ब्लॉग अगर अच्छा लगा है ब्लॉग को लाइक शेयर सब्सक्राइब करो। सीजन चेंज हुआ है अचानक से, तो कोल्ड कफ फीवर सबको ही हो रहा है, तो अपना ख्याल रखो। मैं मिलूँगी आप लोगों के साथ मेरा नेक्स्ट ब्लॉग में। आप लोगों को बहुत सारा प्यार, थैंक यू सो मच मुझे प्यार देने के लिए। बाय।